आज के जनसत्ता में आप लोगों को दो आर्टिकल पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और वैसे आप लोग याद रखिए कि ये लापरवाही की बात की जा रही है। किसकी लापरवाही की? हमारी लापरवाही और हमारे जो पॉलिटिशियन हैं, यानी कि कहने का मतलब है नेता हैं, उनकी लापरवाही की बात की गई है। उसी लापरवाही का आप देख रहे हैं किस तरह से कहर बरस बरसा है। और आप सभी जानते हैं कि एक बहुत बड़ी संख्या में डेली केस भी आ रहे हैं और एक बहुत बड़ी संख्या में एक तरह से डेथ भी हो रही है लोगों की, समझ रहे हैं। और अब तो आप लोग ये भी जानते होंगे कि अधिकतर लोग हॉस्पिटल या फिर टेस्टिंग के लिए जा ही नहीं रहे। और आप समझ सकते हैं कि अगर जाएं तो क्या स्थिति बनेगी। डब्ल्यू एच ओ हो, संयुक्त राष्ट्र संघ हो, या बाकी आप देख सकते हैं कि दुनिया के कई देश हमारी मदद के लिए खड़े हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इतने लोग, अगर इतने संस्थान आपकी मदद के लिए खड़े हुए हैं तो समस्या तो गंभीर ही होगी। चलिए देख लेते हैं किस किस की लापरवाही की गई है और उसी का परिणाम भुगत रहे हैं हम लोग। और जब तक ठीक नहीं हो जाता है मुझे लगता है तब तक आपको ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि ऐसी ऐसी तस्वीरें आ रही हैं कि आप एक तरह से दहल जाएंगे कि एम्बुलेंस नहीं मिल रही है, या फिर आप समझ सकते हैं कि ऑक्सीजन सिलेंडर भी नहीं मिल रहे हैं, बेड की व्यवस्था नहीं हो रही है। तो मैं तो कहता हूँ ये परिस्थिति ही ना आए, उससे पहले ही समझ जाइए, ठीक है। तो इस आर्टिकल को लिखा है रसाल सिंह ने। और जल्दी पूरी आबादी को टीका लगाने के लिए बड़े स्तर पर संसाधनों और टीकाकरण केंद्रों की जरूरत है और इनका बंदोबस्त करना भी केंद्र और राज्य सरकारों के लिए बड़ी चुनौती है। यह भी याद रखना होगा कि सिर्फ टीकाकरण ही पर्याप्त नहीं है, इसके साथ दवाई भी और कड़ाई भी वर्तमान परिस्थितियों में सर्वाधिक अपेक्षित व्यवहार है। आप सभी जानते हैं कि एक मई से यानी कि आज से आपके सभी लोगों को टीकाकरण करने की बात की गई थी। अब देखिए कई राज्यों में अभी चालू भी नहीं हुए हैं और आप देख लेना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी हो रहे हैं, तो अपने मोबाइल से आप लोग ऐप डाउनलोड करके आप लोग आराम से कर सकते हैं, आरोग्य सेतु ऐप से भी, ठीक है। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि एक तरह से टीकाकरण सबको लगाना, सब तक पहुंच पाना, ये भी एक चुनौती बनी हुई है। वैसे ही हाल है जैसे आप समझते होंगे कि आपके देश में कई योजनाएं बनती हैं, कई नीतियां बनती हैं, लेकिन उनका फायदा जमीन पर जो रह रहा होता है, असल में उन नीतियों की जिसे ज़रूरत होती है उन तक वो नीतियाँ नीतियाँ नहीं पहुंच पाती हैं, ठीक है। तो ये भी देखना होगा। और याद रखिए जिसने वैक्सीन लगवा ली है, आप देख रहे हैं कि उसे भी कोरोना हो रहा है, तब भी आपको सेफ्टी तो रखनी होगी वैक्सीन लगवाने के बाद भी। और एक बात हमेशा याद रखिए कि कोई भी वैक्सीन हो सौ परसेंट इफेक्ट नहीं करती है, यानी कि सौ परसेंट रिजल्ट कभी नहीं देती है, ठीक है।
इसके बाद आप देखें तो पुरानी एक कहावत आप लोगों ने सुनी होगी, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। इस कहावत को अपना कर मानव समाज तमाम तरह की दुर्घटनाओं से बचता रहा है, लेकिन कोरोना काल में हम इस कहावत को भूल गए थे और शुरुआत में तो हमने खूब सावधानी बरती और इसलिए भारत में कोरोना का प्रकोप भी सीमित ही रहा है। पहली लहर की बात कर रहा हूँ। उसके बाद आपने देखा है कि जो बीच में जो टाइम मिला हुआ है दूसरी लहर आने के, तब हम लोगों ने एक तरह से हद पार कर दी लापरवाही की। नेताओं की अलग बात है, नेताओं ने तो की है, लेकिन हमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। हम लोगों ने ना तो मास्क लगाया, ना कोई सेफ्टी रखी, हम लोग निकलते रहे, उसी का परिणाम हम लोग भुगत भी रहे। और शुरुआत में तो हमने खूब सावधानी बरती और इसलिए आपने भारत में देखा है कि कम ही केस आते रहे। केंद्र और राज्य सरकारों और नागरिक समाज और प्रत्येक व्यक्ति द्वारा उठाए गए एहतियाती याती कदमों और आवश्यक व्यवहार ने भारत में सर्वाधिक जनहानि होने की वैश्विक संस्थाओं और विशेषज्ञों की भविष्यवाणी गलत साबित कर दिया था। और इन संस्थाओं और विशेषज्ञों ने भारत की बड़ी आबादी, अशिक्षा और स्वास्थ्य ढांचे की चिंताजनक अपर्याप्तता के कारण महामारी का प्रकोप सर्वाधिक रहने की आशंका जताई थी। लेकिन आपने देखा है कि हमारे यहाँ की स्वास्थ्य व्यवस्था क्या बनी हुई है, इसे दुनिया जानती है और जग जाहिर है एक तरह से आप समझिए। लेकिन आप समझिए कि पहली जो लहर आई हुई थी उसमें हम लोगों ने काफ़ी सेफ्टी रखी, काफ़ी सुरक्षा रखी। आपने देखा होगा कि कोई घर से बाहर नहीं निकलता था, कोई जाता था तो बड़ी सेफ्टी रखता था। लेकिन दूसरी लहर में हमने ऐसा कुछ नहीं किया। महामारी को काबू कर पाना इसलिए संभव हो सका था, पहली लहर की बात कर रहा हूँ। हम कोरोना के खिलाफ सजग और सावधान थे। कोरोना संक्रमण से बचाव हमारी पहली प्राथमिकता थी और लेकिन बाद में जिस तरह बेपरवाह होते चले गए और इसका उसका खामियाजा आज भुगत रहे हैं और यह समाज और सरकार दोनों स्तर पर हुआ है। फिर इसके लिए हम भी जिम्मेदार हैं और सरकारें तो जिम्मेदार है ही, ठीक है। और आप देख रहे होंगे कि टीकाकरण को भी मजाक लिया जा रहा है, अभी भी कोई वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं कई लोग। कई लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि कोरोना वायरस का कुछ ऐसा है ही नहीं है। तो अभी भी जागरूक हो जाइए। आप समझ सकते हैं कि जब किसी परिवार का एक मेंबर जाता है तब उसे उससे पूछिए कि कितना दर्द होता है, समझ रहे हैं? ध्यान रखिए अपना और परिवार का भी। 2020 की समाप्ति होते होते कोरोना संक्रमण दर के नीचे आते आते हम निश्चित हो गए थे, निश्चिंत हो गए थे। यानी कि आपने देखा है कि 2020 खत्म हुआ, खत्म होते होते आपने देखा है कि बिल्कुल नीचे पहुंच चुके थे केस एक तरह से, ठीक है।
और यही निश्चिंतता बाद में घोर लापरवाही बनती गई और यही सबसे बड़ी हमारी गलती भी है। जब तक शत्रु पूरी तरह से खत्म ना हो जाए तब तक जीत अपूर्ण होती है। इसे आप लोग इस तरह से ले सकते हैं कि आप समझिए कि पाकिस्तान से आप देखते हैं कि आतंकवादी आते रहते हैं। अब हम लोग एक बार स्ट्राइक कर चुके हैं, हम लोगों ने कई बार उसे मात दे दी है, अब हम सेना वहाँ से हटा लें तो ये तो लापरवाही होगी ना। जब तक ये आतंकवादियों का पूरी तरह से खात्मा नहीं हो जाता और हमें भरोसा नहीं हो जाता है कि अब हमारे ऊपर कोई आक्रमण नहीं करेगा, तब तक मुझे लगता है कि हमें जागरूक रहना चाहिए, ठीक है। और महाभारत का सबक भी यही है, लेकिन कोरोना काल में भारत के लोग इस सबक को भूल गए हैं। और इसीलिए तो कहता हूँ कि महाभारत हो, रामायण हो, इनसे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है, लेकिन हम सीखें तो। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 जैसे पूर्वानुमान पूर्व अनुमानों ने भी कोरोना के प्रति सरकारों और लोगों को लापरवाह बनाया। इस सर्वे-, सर्वेक्षण में स्पष्ट तौर पर यह कहा गया था कि साल 2021 में टीकाकरण शुरू होने के बाद भारत में कोरोना की दूसरी लहर की आशंका कम हो जाएगी। यानी कि इन सर्वेक्षणों ने भी, इस तरह की रिपोर्टों ने भी काफ़ी एक तरह से आप कह सकते हैं कि हमें लापरवाह बनाया है। और एक बात आप लोगों को मालूम होगी, लेकिन कई डॉक्टरों ने चेतावनी जरूर दी थी कि दूसरी लहर आएगी, समझ रहे हैं हम, लेकिन हम लोगों ने उनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया, ठीक है। और आज यह पूर्वानुमान गलत साबित हो गया है और भारत कोरोना की पहली लहर से कहीं अधिक भयानक दूसरी लहर की चपेट में है, ये तो आप लोग देख भी रहे होंगे। और भारत में इसकी दूसरी लहर के कारणों पर विचार करना भी आवश्यक है। जैसे आप देखेंगे हरिद्वार, हरिद्वार में कुंभ का मेला अभी लगा हुआ है, आप देख भी रहे हैं, ठीक है। और कई साधु संत भी वहाँ कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, ठीक है। पाँच राज्यों में चुनाव की बात करें तो इससे पहले भी आपने देखा है कि कई राज्यों में चुनाव हुआ। बिहार की बात कर लीजिए आप लोग, पाँच राज्यों में इसमें अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, असम, केरल और पुदुचेरी में विधानसभा चुनाव हुए हैं। और एक बात और बता दूँ आपको कि पश्चिम बंगाल में आपने देखा है कि चुनाव जब तक चल रहे थे तब तक टेस्टिंग बिल्कुल कम थी, लेकिन अब आप देख रहे हैं कि एक तरह से कोरोना विस्फोट सामने आ रहा है, बहुत बड़ी संख्या में केस भी आ रहे हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश में आप देख रहे होंगे कि पंचायती चुनाव हुए हैं और एक साल से रुके हुए विवाह और आदि सामाजिक कार्यक्रमों ने महामारी को फिर से सिर उठाने का मौका दे दिया है। आपने देखा इस चुनाव में कई लोग जो ड्यूटी कर रहे थे उनकी भी डेथ काफ़ी बड़ी संख्या में हुई है, ठीक है।
और अत्यंत व्यापक और भारी भीड़ भाड़ वाले ऐसे आयोजनों ने संक्रमण के संवाहक का काम किया है। इसके अलावा देखेंगे आप लोग कि कोरोना से बचाव के लिए सरकार की ओर से निर्धारित उपायों और नियमों का उल्लंघन भी हालात खतरनाक बना डाले हैं। और आप समझिए कि जो भी सरकारों ने आपके नियम निर्धारण किए हुए थे तो उसकी पहले सबसे पहले तो धज्जियां नेताओं ने ही उड़ानी शुरू की हुई है। उन्होंने जिस तरह से रैली की हुई है, आप देखते हैं कि ना तो मास्क लगाया हुआ था, ना ही कोई सेफ्टी बनाई हुई थी। तो आप समझ सकते हैं कि जब घर में ही आप सोचिए कि घर में जो मुखिया है वो ही लापरवाही करे तो बाकी सदस्यों का लापरवाही करना सामान्य सी बात हो जाती है। इन आयोजनों में बरती गई लापरवाही और गैर जिम्मेदार रवैये ने आम जनमानस में महामारी के प्रति भय और गंभीरता को खत्म कर डाला और नतीजा यह हुआ कि लोग इसे सामान्य खांसी जुकाम मानने लगे। लेकिन आप समझिए कि कोई भी विपदा आती है, कोई आपदा आती है, कोई महामारी आती है, कोई बीमारी आती है, इससे सबसे ज़्यादा नुकसान आम आदमी को झेलना पड़ता है, जिसकी आर्थिक स्थिति सबसे बुरी होती है। तो ये बात आप लोगों को भी जान लेना चाहिए। कोरोना के प्रति समाज की गंभीरता, सजगता और सावधानी संक्रमण के खिलाफ लड़ाई का मूल मंत्र है। लेकिन पिछले कुछ महीनों में लोग कोरोना पूर्व की मना मना स्थिति और जीवन शैली की ओर लौटने लगे थे। यानी कि सब कुछ सुरक्षा मुरक्षा तोड़कर एक तरह से आप समझ सकते हैं कि पार्टियां करना, एक जगह से दूसरे जगह जाना, ये सब करने लगे थे। वे भूल गए थे कि कोरोना के इससे बचाव के उपाय अब नए सामान्य अभिन्न हिस्सा बन चुके हैं। दो गज की दूरी मास्क है जरूरी, जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। और ये नारा किसने दिया था? और सबसे पहले उन्हीं लोगों ने इसकी धज्जियां भी उड़ाई हैं। तो आप समझ सकते हैं जैसे संदेश लफा लफाजी बनकर रह गए। आप लोग जब कॉल भी करते होंगे तब भी आप लोगों ने देखा होगा। महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री के जीवन व्यवहार से हमने सीखा था कि कथनी और करनी के अद्वैत से ही नारे सार्थक और सजीव होते हैं। मुझे तो लगा कहीं कि लाल बहादुर शास्त्री और गांधी जी को भी इसके लिए जिम्मेदार ना ठहरा दिया जाए। इस हमारे देश की स्वास्थ्य जो भी हालत है, इसकी जिम्मेदारी भी, कोरोना की जिम्मेदारी भी गांधी को दे दी जाए। क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे नेताओं में एक महानता है कि कुछ अच्छा होता था उसका श्रेय खुद ले लेते हैं, और जब कोई बुरा होता है तो उसके लिए जिम्मेदार किसी और को ठहरा देते हैं। एक आर्टिकल है, है आपका इसी तरह का, अगर टाइम मिलता है तो उस पर भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे धीरे धीरे लोगों का लोगों का मानस ना दवाई जरूरी ना कड़ाई जरूरी जैसा बनता चला गया और संक्रमण बेकाबू होता गया। टीवी टीवी रेडियो और अखबारों में हमने हम ये नारे देख सुन रहे थे, लेकिन व्यवहार में इनका सख्ती से पालन होते हमने कहीं नहीं देखा। पांच राज्यों के विधान विधानसभा चुनाव में आप देखेंगे हजारों हजारों लोगों की रैलियां हुई, सभाएं हुई, रोड शो भी हुए और जाहिर कि ऐसे हालात में आप समझ सकते हैं कि संक्रमण फैलने को रोका नहीं जा सकता था। और आपने देखा है कि पश्चिम बंगाल में एक बहुत बड़ी संख्या में रैलियां हुई और भीड़ भी हुई काफ़ी, लेकिन आप समझिए कि अगर टेस्टिंग ना हो तो आपको कैसे मालूम चलेगा कि वहाँ एक तरह से कोरोना फैल रहा है। और ऐसा तो कोई रिश्ता है नहीं कि चुनाव नहीं हो, चुनाव हो रहा है तो कोरोना जाएगा नहीं। अगर भीड़ हो रही तो आप समझिए कि वहाँ और विस्फोट होने का विस्फोट हो सकता है और हो भी रहा है। कितनी बड़ी संख्या में डेली अब केस आने लगे हैं आप सभी जान रहे हैं। उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे पंचायत चुनाव में भी संक्रमण की रफ्तार को बढ़ाने वाले साबित हुए हैं। पंचायत चुनाव ड्यूटी में करने वालों 130 से ज़्यादा शिक्षक संक्रमण की चपेट में आकर जान धो बैठे। यानी कि इस चुनाव के परिणाम मतलब जो भी रहे, आम मानस पर जो भी इसके प्रभाव पड़े, लेकिन आप समझिए जो लोग ड्यूटी कर रहे थे वो भी कई बड़ी संख्या में एक तरह से जान गंवा चुके हैं। यहाँ समझ सकते हैं कि लोग कहते हैं सरकारी नौकरी, आप समझिए आप लोग की सरकारी नौकरी का परिणाम भी क्या हो रहा है। आप चाह कर भी एक तरह से छुट्टी नहीं ले सकते हैं, ठीक है। और इन्हीं सब सबके मद्देनजर मद्रास उच्च न्यायालय ने 2 मई को मतगणना वाले दिन कोरोना नियमों का अनुपालन सुनिश्चित कराने संबंधी याचिका की सुनवाई करते हुए चुनाव आयोग के खिलाफ तल्ख टिप्पणियां भी की हुई हैं। और आपने ये भी देखा है कि आपकी कई परीक्षाएं टाली गई हैं, लेकिन चुनाव नहीं टाले गए। या फिर चुनाव करवाने थे तो आप समझ सकते हैं डिजिटल रैलियां भी की जा सकती थी, नियमों का पालन भी करवाया जा सकता था। लेकिन आपने देखा है कि चुनाव आयोग हो या फिर हमारे जो भी राज्य सरकारें हो, जहाँ भी चुनाव हो रहे थे, सब एक तरह से बेपरवाह, एक तरह से लापरवाह की हद कर दी थी, ठीक है। और अदालत ने चुनाव आयोग की लापरवाही और गैर जवाबदेही को रेखांकित करते हुए उसे निर्दोष नागरिकों की हत्या का मुकदमा दर्ज करने योग्य माना है। देखिए, इसका मूल्यांकन अभी भले ही ना हो रहा हो, लेकिन इस समय का जब भी इतिहास लिखा जाएगा उस समय इस इन बातों का छोटी है, छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन उस समय आप सोचिए कि मूल्यांकन किया जाएगा इसका और देखा भी जाएगा कि मतलब किसकी कहाँ गलती रही है, चुनाव आयोग की कहाँ गलती रही हुई है। आप समझ रहे हैं कि हमारे न्यायालय काफी समय से चुप बैठे हुए थे, लेकिन इस बात को वो भी जानते हैं कि जब इतिहास में मूल्यांकन होगा तो उन्हें भी गालियां पड़ेंगी। तो अब कम से कम खोलना मुँह खोलना उन्होंने शुरू किया है। और उन्होंने यहाँ तक टिप्पणी कर दी कि अगर ऑक्सीजन की आपूर्ति में कोई बाधा पहुंचाता है तो उसके लटका देंगे, यानी कि कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी, ठीक है। और संभव तो चुनाव आयोग मानव जीवन की नहीं लोकतंत्र की रक्षा के लिए संकल्पबद्ध और सीमित था। और आप समझ सकते हैं कि जब जनता ही नहीं रहेगी, आम व्यक्ति ही नहीं रहेगा, तो लोकतंत्र क्या रहेगा, चुनाव का मतलब क्या रहेगा।
समझ रहे? तो ये हाल रहा है, यानी कि चुनाव आयोग भी बराबर जिम्मेदार है। दूसरी लहर के खतरे को लेकर विशेषज्ञों की बारंबार चेतावनी को किसी ने गंभीरता से नहीं लिया है। कई विशेषज्ञों ने, मैंने पहले भी बात की है कि चेतावनी दी हुई थी, लेकिन आप लोगों ने उस पर ध्यान भी नहीं दिया है। थोड़े से हालात सामान्य होने के बाद से ही सरकार और लोगों, लोग यह मानकर बैठे थे कि हालात अब काबू में हैं और हम महामारी से मुक्ति पाने की ओर बढ़ चले हैं। और आपने देखा है हमारे कई नेता इसका श्रेय भी बटोरने में लगे हुए थे और वाही वाह वाही लूट रहे थे एक तरह से। केंद्र सरकार की ओर से बार बार निश्चिंतता पैदा करने वाले बयान, ऐसे बयान आते रहे जिनसे लग रहा था कि हालात अब सामान्य हो रहे हैं और उसी का एक तरह से लोग मानते रहे। आहिस्ता आहिस्ता केंद्र और राज्यों ने ज़्यादातर पाबंदियों को हटा दिया। आपने देखा होगा जिम हो, रेस्टोरेंट हो, तरन ताल हो, सार्वजनिक परिवहन सेवाएं हो, सब पहले की तरह चलने लगी थी। और आप लोगों ने अगर इस टाइम बस में कभी सफ़र किया होगा दूसरी लहर आने के पहले, तो आपने देखा होगा कि वही स्थिति बन चुकी थी जो कोरोना आने से पहले बनी हुई थी, कि भेड़ बकरियों की तरह बस में भर देना, ठीक है, क्योंकि आप देख रहे थे कि अब कोई बस फ्री में थोड़ी चलाता है, वो भी तो फायदे के लिए देखता है। तो मैं तो देखा है कि काफ़ी भीड़ भाड़ रही है। इसका नती-, सबका नतीजा यह हुआ कि भीड़ तेजी से बढ़ने लगी और लोगों ने बचाव संबंधी उपायों को त्याग दिया, एक तरह से सब कुछ भूल गए। और इस लापरवाही ने आप देखेंगे दूसरी लहर, दूसरी लहर क्या की, को न्योता दे दिया है। और एक बात और आप लोगों ने सुनी होगी कि कोरोना बड़ा सम्मानदायक है, जब तक आप उसे बुलाते नहीं वो आता भी नहीं है, ठीक है। तो आपने हमने न्योता दिया है तभी वो दूसरी लहर आई हुई है और नतीजा आज सामने बने, बना हुआ है और आप भी देख रहे हैं, देश दुनिया देख रही है और हमारी सरकारों की, हमारी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया पर किस तरह से आलोचना की जा रही है, इसे भी आप लोगों ने शायद अगर अच्छे से न्यूज़पेपरों को फॉलो करते रहते हैं तो देखा भी होगा। देश के निजी सरकारी अस्पतालों में जिस तरह से रोजाना मरीज पहुंच रहे हैं, यह है वह हिला देने वाला है। बिस्तर नहीं है, ऑक्सीजन और जीन रक्षक प्रणाली नहीं है, आवश्यक दवाइयों का अभाव देखने को मिल रहा है और इनके अभाव में लोग दम तोड़ रहे हैं। आज भारत महामारी की मार झेलने वालों में दुनिया में सबसे ऊपर है और दुनिया में सबसे ऊपर भी है। और हमारी स्वास्थ्य हालत क्या है आप जानते हैं। इसीलिए बोल रहा हूं कि, कि अभी भी सेफ्टी बनाए रखिए, मत निकलिए घर से।
मैं तो कहता हूँ हॉस्पिटल जाने तक की ज़रूरत ही ना पड़े, इस तरह सेफ्टी रखिए, क्योंकि हॉस्पिटल जाना कितनी इस समय आप कह सकते हैं स्थिति बन सकती है, बेहतर जानते हैं। ओके, ठीक है। तमाम वैज्ञानिक और विशेषज्ञ बता रहे हैं कि कोरोना की दूसरी लहर में विषाणु के जो नए रूप सक्रिय हैं वे पिछली बार से ज़्यादा खतरनाक हैं। और सर्वप्रथम तो भारत की जलवायु और पारिस्थितिकी इनके अनुकूल है और ये लक्षण विहीन है, इसलिए आप देख रहे हैं कि सही समय पर संक्रमण की पहचान, रोकथाम और उपचार चिकित्सकों और वैज्ञानिकों के लिए बड़ी चुनौती भी बनी हुई है। एक आप लोगों ने एड्स के बारे में सुना होगा, एच I V virus के बारे में, तो उसमें भी तो आप देखते थे कि उसकी दवा बनाना इसलिए मुश्किल रहती है, वैक्सीन बनाना इसलिए मुश्किल रहती है कि वो अपना रूप बदलता रहता है, ठीक है। तो वो यही देखा जा रहा है इसमें भी कि मतलब आप समझिए कि इसीलिए कहा जा रहा है कि सौ परसेंट इफेक्ट भी नहीं करेगी ये वैक्सीन। आप देख रहे हैं कई लोगों को वैक्सीन के बाद भी एक तरह से कोरोना हो रहा है, तो सुरक्षित किसी भी तरह से आपको रहना होगा। और साथ ही आप देखेंगे विषाणु की मारक क्षमता भी पिछली बार से अधिक है और इस संक्रमण दर और मृत्यु दर के आंकड़े भी हैरान करने वाले हैं। पिछली बार आप देखते थे कम ही लोगों की डेथ होती थी, लेकिन इस समय डेथ भी अधिक लोगों को देखने को मिल रही है। और आपने ये भी देखा होगा कि मैं तो यह ये भी सुना है और मुझे लगता भी है ऐसा, शायद नहीं लगता होगा आपको, कि न्यूज सरकारी आंकड़ों और न्यूज जो चैनल जो भी आंकड़े दिखाते हैं और हकीकत में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। क्योंकि आपने देखा है कि, कि किसी एक शहर का मैं आंकड़ा देख रहा था, उसमें सरकारी आंकड़े यानी कि दिखाए गए पंद्रह और हकीकत में किसी ने वहाँ बताया, मतलब वहाँ जो लोग लगे हुए थे कि 200 के करीब डेथ हुई है उस दिन। तो आप समझ सकते हैं इसमें डराने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन हकीकत बता रहा हूँ ये बनी हुई है। और आप सभी जानते हैं कि न्यूज़ चैनल कहाँ सही दिखाते हैं, भले आप लोग लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहते हैं उसे, लेकिन आज वो कहाँ पहुँच चुका है आप जानते हैं, ठीक है। आज देश को पिछले साल से अधिक सावधान और संगठित और संकल्पबद्ध होने की आवश्यकता है और ऐसा करके ही हम इस हारी हुई बाजी को फिर से जीत सकते हैं। महामारी से निपटने में टीकाकरण अभियान की भूमिका भी महत्वपूर्ण है, लेकिन अभी तक यह भी टीकाकरण काफ़ी सीमित है। चौदह करोड़ लोगों की टीका लगाया जा चुका है, लेकिन आप जानते हैं कि आबादी को देखते हुए यह कोई बड़ा हासिल नहीं तो कहा जा सकता है, क्योंकि हम देखते हैं कि हमारे देश में बहुत बड़ी एक जनसंख्या है, ठीक है, एक सौ तीस पैंतीस करोड़ के करीब तो पहुंची ही गई होगी। एक सौ इक्कीस करोड़ आपकी, आप जानते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार है, ठीक है।
इस अभियान को गति देने के लिए बहु बहुस्तरीय कदम उठाने की आवश्यकता भी है। टीकों के उत्पादन से लेकर टीकाकरण केंद्रों की संख्या बढ़ाने की भी जरूरत है और एक मई से 18 साल के ऊपर के सभी लोगों का टीकाकरण करने का फैसला भी हुआ है। और लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि जल्द ही पूरी आबादी को टीका लगाने के लिए बड़े स्तर पर संसाधनों और टीकाकरण केंद्रों की जरूरत है और इसका बंदोबस्त करना भी केंद्र और राज्य सरकारों के लिए बड़ी चुनौती भी बनी हुई है। अभी आप सोचिए कि राजनीति हटाकर मुझे लगता है कि एक तरह से मिलजुल कर काम करना चाहिए हर स्तर की, मतलब आप सोचिए सरकार को, चाहे आपका पंचायत लेवल से लेकर ऊपर आपका सोचिए केंद्र सरकार तक, तभी इससे बेहतर तरीके से निपटा जा सकता है। और इसके साथ आप देखेंगे पर्याप्त दवाई और कड़ाई भी वर्तमान परिस्थितियों में सर्वाधिक अपेक्षित व्यवहार भी है। और सबसे ज़रूरी ये भी है कि राज्य स्वास्थ्य सुविधाओं के ढांचे को मजबूत और व्यापक बनाने के लिए प्राथमिकता के आधार पर पर्याप्त निवेश करें और प्रत्येक नागरिक सरकारी नियमों और निर्देशों का पालन करने करके ही कोरोना के खिलाफ जारी जंग में अपना योगदान दे सकता है। और इससे पहले भी मैंने कई बार बोला है आप लोगों से, देखिए कोई भी काम होता है उसमें केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें कोई भी नियम बनाते हैं उसमें सफलता तब तक नहीं पाई जा सकती है जब तक कि आप सभी लोगों का योगदान ना हो। अब स्वच्छ भारत अभियान को देख लीजिए, इसमें आप सरकार को मात्र दो से तीन परसेंट तक श्रेय दे सकते हैं, लेकिन आपका बाकी आप ही देखिए कि आपका उसमें योगदान रहा है। अगर आप जागरूक ना रहते तो इसमें सफलता, इस तरह की नियम निर्धारण नीतियाँ सब बनती रही हैं, बहुत पहले से बनती रही हैं, लेकिन कभी हम लोगों ने सफलता नहीं पाई है उसमें। इस बार आपने देखा है कि सभी ने इसमें योगदान दिया है। आप देखते हैं कि गरीबी का एक नारा आज़ादी से लगता आ रहा है, आज भी लगता है। क्या उसमें कोई सफलता पा पाए हैं? नहीं। खैर छोड़िए इस सब बातों को, अब ख्याल रखिए अपना और लगे रहिए। और इस तरह के आर्टिकल क्या होगा कि जब आप लोग निबंध लिखेंगे या आंसर राइटिंग करेंगे तब काम भी आएंगे, उस समय आंकड़े भी मतलब पॉइंटों को आप बेहतर कर पाएंगे। और वैसे भी सामान्य जानकारी के लिए भी इन बातों को याद रखना होगा, ठीक है।